हलो दोस्तों स्वागत है आपकी यूटीब चैनल व्ल्ड अफ इंवस्मेंट ट्रेड में आज मैं बात करने जा रहा हूं जमेटु शेर की बारे में जमेटु शेर आज करीब 14 परसें जो है उपर गया और काफी दिनों बाद यह उपर गया है लगातार यह गिर रहा था तो मुझे लगता है आने वाले दिनों में इसके उपर जाने के चांसेज है जरूरी नहीं है कि भागे लेकिन मुझे लगता है चांसेज है तो इस वीडि प्राइस से बात करते हैं कल जो भी क्लोज हुआ था तो यह क्लोज हाता करीब 57 के आसपास आज मार्केट चालू हुआ तो करीब 57.95 के आसपास चालू हुआ और इसने एक हाई लगा है 67.65 का और मार्केट क्लोज होते होते 65 के आसपास यह क्लोज हुआ है तो लगता है पिछले कुछ दिनों से गिर रहा था और देखिए यहां पर से यह लगातार यह बढ़ता गया है और आज जो यह काफी तेजी से ऊपर गया है तो चांसेस है इसके ऊपर जाने के तो उसका देखेंगे हम लोग डीटेल में इसका अनलेसिस करेंगे तो चलिए सबसे पहले इस चौट टर्म या फिर इंटर्टे करते हैं आई पर रेलेटेड वाले इसमें जैनल ट्रेडर या इन्वेस्टर कौन ज़्यादा पैस कामाता है तो जैनल वीडियोस में है मीचल फंड से लेटेड इसमें है और स्टॉक क्यों बढ़ रहा है क्यों बढ़ रहा है तो आप चा चाहिए तो वीडियोस देख सकते हैं अपना अनलिसिस के लिए और जिनों भी चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं व्ल्ड आफ इंवेस्टमेंट रेट को तो आई चलते हैं इसके बागे डीटेल में देखेंगे रिवेंडियू को टान से दोजार रिकिस में 1,713 क्रोड से ब तो लगातार इनके रिवेंडियोस बढ़ रहते हैं अभी जो दोजार एकिस में आप सभी को पता पैंडियू करेंट से इनके रिवेंडियू करोड से बहले 2,000 माइनस 2,451 क्रोड तो सभी माइनस में इनके नेट प्रॉफिट अभी EPS की बात करते हैं EPS देखें यहां पर तो दिखा रहा है 2021 का माइनस 1,65 उससे पहले माइनस 5,61 उससे पहले माइनस 0,2 तो यह बहुत ही बेकार इनका अभी देखते हैं शेयर रोल्डिंग पैटर्न प्रमोटर का खुछ भी नहीं है FIE की बात करते हैं FIE के पास 10.44 % है FIE के पास काफ़ी अच्छा पर्शन रखा हो नों है DI के पास कितना है 3 % है Public के पास देखते हैं Public के पास 83 % मतलब majorly public के पास है Public के पास holding है तो Public owner है इस company की द्व अब देखते नहीं पॉपलिकively wrong to me को सब्सक्राइब को इसके बारे में दाले गाये डाल सकते हैं धर सब्सक्राइब का एक Guys पर्संट ऐसे समझ के मांगे चल सकते हैं। और वैसे लॉंग तर्म में मुझे लगता है लॉंग तर्म में टिक कर सकता हैं। अभी तो कफी नीचे रेट में अवलेबल है। अभी तो स्काओ यह बिजनस इसमा पैसा डाल रहरा है हैं। यह कंडिशन। वाट फीचर में और जैसे जैसे कंप्पनी अच्छा करेगी तो आप और ले सकते हैं तो यह मेरा लॉंग टम व्यू का व्यू हो गया शॉट टम का व्यू देखिए शॉट टम में जो है अलगलग लेवल्स काम करते हैं सबसे पहले जो है इसका एक रेजिस्टेंस था 59.60 या 60 का बोल सकते हैं बट मुझे ने लगता चांसिस नहीं है अभी तो मुझे ऐसा लगता है अब मार्केट कुछ भी हो सकता है बट मुझे जो मेरी अनलसिस बोल रही तो अभी देखिए पहला जो टार्गेट है मुझे लगता है 75 का और यही 75 को क्रोस करता है और उसके उपर यही क्लोजिंग दियाना चाल कोड़ता है वन डे का कैंडल तो फिर अगला जो टार्गेट हो 89 का होगा 89 के उपर निकलता है तो 100 होगा तो यह कुछ टार्गेट लगते हैं और 100 क्रोस करने बद 123 तो यह कुछ लेवल से रिसेंट लेवल पे या फिर आने वाले दिनों में यह अचीव कर सकत करता है डिपेंड करता है कंडिशन पर तो यह थे इसका टार्गेट इसकी स्टॉप लॉस इसके रिजिस्टेंस इसके फानिशल इसके शेरोलिंग पैटर मैंने सब आपको बता दिया एक डिस्क्लेमर देना चाहूंगा यह मेरे अनलसी से मेरी तिंगी ती मेरी सोस्क्री मे प्लते हैंumuz के लिए टियुका कि अधि वीडिए एक वीडियो की में बजाए सकते हैं चाहिए सब्सक्राइब कर Flexile इस उक्षिन में दे दूँगा वाप पर जो भी कॉल दे जाते हैं के वले एजूकिशन परपस के लिए हैं इस तरीके से वीडियो में खतम करता हूँ यदि आप जो में टो शेर में इनिस्वेंट करते हैं तो यह शेर आपके लिए प्रॉफिटबल रहा हैं मिलते हैं अगले प्रॉफिए में